इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Pantium-L Capsule SR एक दवा है जिसका उपयोग एसिडिटी के लक्षणों जैसे कि नाराज़गी, पेट दर्द या जलन से राहत देकर गैस्ट्रोओसोफेगल रिफ्लक्स रोग यानी कि एसिड रिफ्लक्स के इलाज के लिए किया जाता है। यह एसिड को भी बेअसर करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए गैस के आसान मार्ग को बढ़ावा देता है। Pantium-L Capsule SR बिना भोजन के डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव पेट दर्द, उल्टी, दस्त, सिरदर्द, मतली और पेट फूलना है। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह दवा चक्कर का कारण बन सकती है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपको चक्कर आ सकते हैं। जीवनशैली में बदलाव जैसे ठंडा दूध पीना और गर्म चाय, कॉफ़ी, मसालेदार भोजन या चॉकलेट से परहेज करना आपको बेहतर परिणाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है। यदि आप गुर्दे की बीमारी से पीड़ित हैं तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।